और चलिए इस पूरे मामले पर सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ, बीजेपी प्रवक्ता और वकील नलिन कोहली से सुनते हैं।
भारत के अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल जी ने कोर्ट के सामने तर्क रखे और जो रविवार को पश्चिम बंगाल कलकत्ते में जो हुआ सीबीआई अफसरों के साथ, उन्हें किस रूप से उनके साथ हरकत हुई और वहां राजीव कुमार जी प्रस्तुत अपने आप को नहीं कर रहे हैं, ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, जो उनको समन हुआ था पहले, इसके ऊपर में solicitor general of India Tushar Mehta ji ने भी अपने विचार और बातें रखी कोर्ट के सामने। डॉक्टर अभिषेक मनु सिंघवी दूसरी तरफ से उन्होंने इसका विरोध किया, लेकिन अंततः कोर्ट ने यह उचित समझा कि राजीव कुमार जी सीबीआई के सामने जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है उनसे कोऑपरेशन दे, पूर्ण रूप से कोऑपरेट करें। साथ साथ ये स्पष्ट किया कि उनके खिलाफ कोई ऐसी कार्रवाई ना हो जिसे कोअर्सिव स्टेप कहा जाए। और उस ऑर्डर में यह भी स्पष्ट कर दिया गया है कि जो भी अपने जवाब में ये अफसर लिखित देंगे, क्योंकि आज नोटिस जारी हुई है, तो उसके बाद तय होगा 19 तारीख को सेक्रेटरी जनरल सुप्रीम कोर्ट की जानकारी देंगे उन अफसरों को कि यदि उन्हें यहां पर कोर्ट में खुद यहां अपने आप को प्रस्तुत करना है तो वो ऐसी जानकारी दी जाएगी 19 को, 20 तारीख अगले तारीख के लिए। एक कंटेम्प्ट पिटिशन भी साथ-साथ लगाया गया है, क्योंकि इस बात को हम ना भूलें कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आधार पर ही सीबीआई जो है इस नारदा शारदा जो घोटाला है उसमें तहकीकात कर रही है।
mamata banerjee.
इधर बीजेपी mamata banerjee पर हमलावर हो गई है। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद और जितेंद्र सिंह ने ममता सरकार पर सवाल उठाए हैं।
जी की टिप्पणी पर मुझे कुछ टिप्पणी नहीं करना है। माननीय उच्चतम न्यायालय का आदेश स्पष्ट है कि उनके पुलिस कमिश्नर को सीबीआई के सामने पेश होना पड़ेगा, जो ढाई साल से नहीं पेश हो रहे थे नोटिस के बावजूद। दूसरा, वो शिलोंग में उनसे सवाल पूछे जाएंगे। तीसरा, उनके सारे वरीय पदाधिकारियों के खिलाफ कंटेम्प्ट की नोटिस हो गई है, उनको जवाब देना पड़ेगा और सुप्रीम कोर्ट उनके खिलाफ कार्रवाई उनके जवाब के बाद सोचेगा। तो ये तो सुप्रीम कोर्ट का आदेश स्पष्ट है, लेकिन हमने एक बड़ा सवाल उठाना है कि जो ममता जी और उनके साथ खड़े लोग लोकतांत्रिक मूल्यों के विरोध का सवाल हमसे पूछ रहे हैं, वो इसका जवाब क्यों नहीं देते कि प्रधानमंत्री के मीटिंग के लिए छोटा मैदान क्यों दिया गया, अमित शाह जी का हेलीकॉप्टर लैंड करने क्यों नहीं दिया जाता, योगी आदित्यनाथ जी का हेलीकॉप्टर लैंड क्यों नहीं करने दिया जाता।
देखिए, ऐसे हालात में और वो कह भी क्या सकती हैं, लेकिन आप सब देख रहे हैं, हम सब देख रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने पुलिस कमिश्नर के व्यवहार को ठीक नहीं ठहराया और उनको फटकार लगा करके ये निर्देश दिया कि आप सहयोग कीजिए। अगर वो अभी भी सहयोग नहीं करेंगे तो आगे का भी कुछ निर्णय लिया जा सकता है। बाकी ये ममता दीदी की ओर से कहना कि कोई राजनीतिक षड्यंत्र है बीजेपी का, मैं तो केवल ये कहूँगा, मुझे लगता है कल तक मीडिया भी इस बात को कहना भी शुरू करेगा और चर्चा में भी लाएगा कि ये षड्यंत्र यदि है तो ममता दीदी का है।
सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद बीजेपी mamata banerjee पर कड़े तेवर अख्तियार करते हुए इसे mamata banerjee की हार और लोकतंत्र की जीत बता रही है।
देखिए, कल भी इन्होंने जब हल्ला किया तो हमारे ओर से गृह मंत्री जी ने संसद में जवाब दिया कि संघीय ढांचे का सम्मान करना चाहिए, संघीय ढांचा चरमराए नहीं। इसकी चिंता mamata banerjee को भी करनी चाहिए क्योंकि वो किसी राज्य की मुख्यमंत्री है। ये जो जांच हो रही है ये 2004 से हो रही है, जब हम शासन में नहीं आए थे उससे पहले की एफआईआर है। और इस जांच में सहयोग करना चाहिए राजीव कुमार जी को। राजीव कुमार जी को बचाने के लिए एक मुख्यमंत्री जी का धरने पर बैठना और उसके बाद संसद नहीं चलने देना, इसलिए हम अपेक्षा उनसे करते हैं कि संसद को चलने दें। राष्ट्रपति जी को हमें धन्यवाद देना है।
अगर सीबीआई सुप्रीम कोर्ट के कहने पर गरीब जनता का पैसा वापस दिलाने के लिए जांच कर रही है तो इससे अच्छा काम कोई नहीं जहां पर गरीबों का भला हो, ईमानदारी के पैसे को लूटा गया हो उसको वापस दिलाने की बात हो। मुझे लगता है ये और तेजी के साथ करना चाहिए और जल्द से जल्द जांच को पूरी करना चाहिए। हमने चंद्रबाबू नायडू जी और कांग्रेस पार्टी के लिए क्या तेलंगाना में हुआ, क्या उनकी हालत हुई, वही उनके साथ आंध्रा में होने वाली है। ये यू टर्न मारने वाले जो नेता हैं, जो चार साल सत्ता का सुख भोगते हैं और पांच साल अपनी विफलताओं को लेकर राजनीति करके केवल वोट लेने के लिए एक ओछा हथकंडा अपनाते हैं, ये कभी चल नहीं पाएगा।
उनको 20 तारीख तक जो हमारा दोबारा सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग है, उससे पहले राजीव कुमार जी को शिलोंग में जाके सीबीआई के सामने पेश होना पड़ेगा और सारे इन्वेस्टिगेशन में मदद करनी पड़ेगी। तो अभी ममता जी ने भी ये कहा है कि उनको उनके जो लीडर्स हैं, मतलब हमारा जो लीडर है, उनके कौन लीडर है अभी ये देखेंगे, अभी ये देखेंगे उनके कौन लीडर है, उनका लीडर कौन है। क्या वो ये कहती है कि उनका वो किसी के और बुद्धि से चलती है? ये तो जो हमेशा कांग्रेस के बारे में बोले जा रहे हैं कि कांग्रेस फोन करके साथ है साथ है बोल रहे हैं, मंच में तो राहुल जी खड़ा नहीं हो रहे साथ।
सीबीआई वर्सेस ममता सरकार के बीच उपजे विवाद पर प्रमुख विपक्षी दल कांग्रेस की प्रतिक्रिया भी सुनिए।
देखो, किसी इंडिविजुअल का सवाल नहीं, यहाँ पर सवाल है गवर्नमेंट जो एक ऑटोनोमस बॉडीज के अंदर इंटरफियर करके अपने अपोजिशन पार्टी के लोगों को दबाने की जो कोशिश कर रहे, उन तत्वों के खिलाफ हम लड़ रहे हैं। हम किसी एक इंडिविजुअल, किसी एक ऑफिसर या किसी एक पार्टी के लिए नहीं, जो ऑटोनोमस बॉडीज है उनकी जो गरिमा थी उसको जो कम करने की कोशिश ये सरकार कर रही, उसके खिलाफ हम लड़ रहे हैं।
क्या कह रहे थे? वो तो यही कह रहे थे कि हम एक सीक्रेट मिशन पे आए हैं। भाई कौन सी सीक्रेट मिशन हो सकती है? अगर कोई किसकी किसी को इंटेरोगेट करना आया है, किसी की विटनेस स्टेटमेंट लेने आया, वो कहां से सीक्रेट हो गई? इनकी मिशन सीक्रेट थी और इनका एजेंडा भी सीक्रेट था। वो मालूम है आपको, मालूम है देश की जनता को मालूम है कि इनका एजेंडा क्या था, क्योंकि गृह मंत्री जी कहते हैं कि अब हम रिपोर्ट मंगवा रहे हैं हम गवर्नर से, तो एजेंडा तो साफ है। तो वो एजेंडा इनका नाकाम हो गया और सुप्रीम कोर्ट ने सही कहा कि भाई शिलोंग का मौसम अच्छा है, वहाँ मतलब कि जाकर आप जो भी इंटेरोगेट करना चाहिए करिए, लेकिन मैं थोड़ी सी सलाह सीबीआई को ये भी दूं कि इंटेरोगेट अगर करना भी है तो खैर जिनको करना है करिए, लेकिन उनको भी करिए जो टीएमसी से वापस आए हैं और बीजेपी के साथ हैं आज खड़े हुए और जिनके खिलाफ भी आरोप हैं, और उनको भी करिए जो आसाम में बैठे हुए हैं, मंत्री भी हैं, ठीक है ना, और जिनके खिलाफ भी आरोप हैं। तो अगर सीबीआई ने ये देश को बताना है कि वो निष्पक्ष तरीके से अपनी इन्वेस्टिगेशन करती हैं, तो फिर ये सब होना चाहिए।
हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हैं और इसका शीघ्र ही पटाक्षेप होना लोकतंत्र की उच्च परंपराओं के अनुकूल होगा। नहीं, मुख्यमंत्री को किसी अधिकारी के लिए ऐसी भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए। वो किसानों के लिए जान देती, मजदूरों के लिए देती तो मुझको अच्छा लगता।
देखिए, सीधी सी बात है कि अगर इस माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय को मैं देखूं, ऑब्जर्वेशन को देखूं, तो ममता जी जिन तौर तरीकों को और पूरा अवाम जिन तौर तरीकों पे सवाल खड़ा कर रहा था, आज उस वो विंडिकेटेड हैं। गिरफ्तारी पहली बात, उन्होंने कभी इन्वेस्टिगेशन से मना नहीं किया था, मॉडस ऑपरेंडाई से मतभेद था, क्योंकि ये तानाशाही मिजाज का मॉडस ऑपरेंडाई है। और मैं समझता हूं कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने उसको साफ साबित कर दिया कि तौर तरीके से चीज होंगी, मॉडस ऑपरेंडाई में तब्दीली करनी होगी। ममता जी और जिस धारा का वो प्रतिनिधित्व करती हैं उसकी विजय हुई। तानाशाही शब्द का प्रयोग जब भाजपा करती है ना, तो मुझे बहुत दुख होता है। मैं सिर्फ सोचता हूं कि आईना सामने रख लें, तानाशाह कौन है, कितना बड़ा है, कितने बड़े कद का है, उनको पता चल जाएगा। उनके बीच में है, उनका अपना है।